बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। <clears throat> डियर स्टूडेंट, आज हम जो डिस्कस करेंगे वो इंशाल्लाह एक्सेल के अंदर जो प्रिंट ऑप्शंस है उसको हम डिटेल से डिस्कस करेंगे कि एक्सेल की फ़ाइल के अंदर आपने जो डाटा मेंटेन किया हुआ उससे अगर आप प्रिंट करने जा रहे हैं, प्रिंट करना चाह रहे हैं, तो उसके लिए एक्सेल में क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं और क्या क्या सेटिंग्स आप कर सकते हैं प्रिंट से रेलिवेंट। लास्ट लेक्चर में हमने ऑफिस का बैक स्टेज व्यू डिस्कस किया था और उसमें जो प्रिंट की ऑप्शन थी उसके मुतालिक मैंने आपको बताया था कि इसे हम बाद में डिटेल में डिस्कस करेंगे। आज उसी पे हमारी डिस्कशन है। तो ये जो प्रिंट की ऑप्शन है इसको एक्सरसाइज करने के लिए हमें एक ऐसी फ़ाइल चाहिए जिसमें कुछ ना कुछ डाटा अवेलेबल हो, ताकि उस डाटे को हम देख सकें कि ये प्रिंट में कैसे आएगा। तो मैं आपके आपको एक फ़ाइल बता देता हूँ जिसके अंदर डाटा अवेलेबल है, वो आप भी ओपन कर लीजिएगा अपने सिस्टम पे, मैं भी आपके सामने उसको ओपन करने जा रहा हूँ। ये वही टेम्पलेट है जो हम पहले भी ओपन कर चुके हुए हैं। आप देखिएगा इसे कैसे ओपन करना है। फाइल टैब पे क्लिक किया मैंने, उसके बाद मुझे यहाँ पे ही नज़र आ रही है, आपको भी शायद नज़र आ रही है स्क्रीन पे, सेल्स रिपोर्ट के नाम से। ये सेल्स रिपोर्ट के नाम से ये हमारे सामने एक टेम्पलेट अवेलेबल है, इसे डायरेक्टली हम यहाँ से ओपन कर लेते हैं। इस पर क्लिक किया मैंने <coughs> तो ये सेल्स रिपोर्ट के नाम से टेम्पलेट मेरे सामने ओपन होके आ चुकी हुई है। ये उसका कंप्लीट डाटा भी मेरे सामने है। इस फाइल के ऊपर इंशाल्लाह हम काम करेंगे, देखेंगे कि इस फाइल को आपने प्रिंट करना है तो प्रिंट किस तरीके से करना है और प्रिंट करते वक्त एक्सेल आपको क्या क्या ऑप्शंस देता है डिफरेंट तरह की सेटिंग्स करने के लिए। तो फाइल को प्रिंट करने के लिए जो ऑप्शन अवेलेबल है वो बैक स्टेज व्यू में ही अवेलेबल है, उसको उसको हम एक्सरसाइज करते हैं। किसी भी फाइल को प्रिंट करने के लिए आप उसे ओपन कर लें और ओपन करने के बाद फाइल टैब में आएंगे तो आपके सामने बैक स्टेज व्यू आ जाएगा और बैक स्टेज व्यू के अंदर ये प्रिंट की ऑप्शन अवेलेबल है आपके सामने। लेफ्ट पैन के अंदर ये देखिएगा ये प्रिंट की ऑप्शन, इस प्रिंट की ऑप्शन के ऊपर हम क्लिक करेंगे तो इससे एसोसिएटेड जो डिटेल्ड ऑप्शंस हैं वो राइट साइड पे आपके सामने आ जाएंगे। मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ, ये देखिएगा राइट साइड पे ये सारी की सारी ऑप्शंस हैं जो हमारे सामने आ चुकी हुई हैं। इसको हम गो थ्रू करेंगे इन सारी ऑप्शन को। ये जो प्रिंट की ऑप्शंस आपके सामने हैं, इन ऑप्शन का ऑब्जेक्टिव क्या है। सबसे पहले अगर आप देखें तो आपको ऊपर एक बटन नज़र आ रहा है, ये वाला बटन, इसके ऊपर प्रिंट लिखा हुआ है। इस पर क्लिक करने से डॉक्यूमेंट प्रिंट होना शुरू हो जाएगा। यानी ये वो बटन है जिसके ज़रिए से कमांड चली जाती है प्रिंटर के पास और जो डॉक्यूमेंट आपने ओपन किया हुआ है, जो फाइल आपने ओपन की हुई है, वो एज it is print हो जाएगी। लेकिन ये बटन जो है आम तौर पे सबसे एंड में प्रेस किया जाता है, उससे पहले नीचे की कुछ सेटिंग्स हैं और राइट साइड पे जो अगर आप देखें तो डाटे का प्रीव्यू आपको नज़र आ रहा है कि डाटा आपका प्रिंट में कैसे आएगा। ये राइट साइड पे पूरा उसका व्यू आपको नज़र आ रहा है। तो इस व्यू को हम देखेंगे और साथ एसोसिएटेड जो ऑप्शन है उसको एक्सरसाइज हम करेंगे, देखेंगे कि कौन सी ऑप्शन क्या करती है। उसके बाद जब फाइनल सारी सेटिंग हम मुकम्मल कर लेंगे उसके बाद फिर प्रिंट के बटन पे क्लिक करेंगे तो डॉक्यूमेंट आपका सारे का सारा प्रिंट हो जाएगा। अब वन बाय वन हम सारी ऑप्शन को देखते हैं, स्क्रीन को भी अंडरस्टैंड करेंगे, स्क्रीन पे जो इन्फॉर्मेशन आ रही है वो इन्फॉर्मेशन क्या है।
सबसे पहले हम राइट साइड वाला जो पोर्शन है स्क्रीन का, एक लेफ्ट साइड वाला एरिया है ये वाला, जिसमें ये प्रिंट की हेडिंग भी लिखी हुई है और उससे नीचे ऑप्शन भी हैं। और राइट साइड पे अगर हम देखें तो ये वाला जो एरिया है ये सारे का सारा प्रिंट प्रीव्यू है। आपका डॉक्यूमेंट, आपकी फाइल और जो डाटा उसके अंदर है वो आपको यहाँ पे व्यू के अंदर, उसका व्यू आपको यहाँ पे मिल रहा है कि ये एक पेज पे कितना डाटा आएगा। आप देखें ये सारे के सारे कॉलम्स आ रहे हैं और नीचे कुछ रोज़ भी प्रिंट हो रही हैं। और नीचे अगर आप देखें यहाँ पे तो लिखा हुआ है वन ऑफ सिक्स। यहाँ से आपको इन्फॉर्मेशन मिल रही है ये बॉटम पे, यहाँ से आपको पता चल रहा है कि अभी फ़िलहाल हम फर्स्ट पेज को व्यू कर रहे हैं और टोटल जो पेजेस हैं, टोटल नंबर ऑफ पेजेस इस पूरी फाइल के वो सिक्स पेजेस हैं। ये जो फाइल हमने सेल्स रिपोर्ट के नाम से ओपन की हुई है उसके सिक्स पेजेस बनेंगे, यानी सिक्स पेजेस पे उसका डाटा प्रिंट में आएगा। और ये फर्स्ट पेज अभी आप उसका देख रहे हैं। और राइट साइड पे अगर आप आएँ इसी में, इसी विंडो के राइट साइड पे, <coughs> तो ये कुछ ऑप्शन आपके सामने अवेलेबल हैं। इस ऑप्शन का नाम है शो मार्जिन्स। इस ऑप्शन को भी देखते हैं कि ये क्या करती है। इस पर क्लिक किया, इस पर क्लिक करने से आप देखिएगा स्क्रीन पे कुछ आपको बॉर्डर्स वगैरह जो है वो नज़र आना शुरू हो जाएंगे। इस पर क्लिक किया मैंने और टॉप पे आके देखते हैं, ये देखिएगा ये ऊपर आपको एक यहाँ पे बॉर्डर सा नज़र आ रहा है ये वाला ऐसे। इसको आप ड्रैग करके लेफ्ट राइट मूव कर सकते हैं। ये असल में आपकी ओरिजिनल एक्सेल फाइल के अंदर ये एक फर्स्ट कॉलम है, ये वाला जो आपने ब्लैंक छोड़ा हुआ है, ये एक स्पेस है, एक मार्जिन है, असल में लेफ्ट मार्जिन है जो हमने लेफ्ट साइड से छोड़ा हुआ है। इसको आप एडजस्ट करना चाहें लेफ्ट राइट मूव करके तो आप इसे कर सकते हैं। यानी हम लेफ्ट साइड से कितना मार्जिन छोड़ना चाह रहे हैं वो हम यहाँ से ड्रैग करके एडजस्टमेंट कर सकते हैं। देखिएगा इसको ऐसे ही ड्रैग कर सकते हैं आप, लेफ्ट साइड से आपने जितना भी मार्जिन यानी फ्री स्पेस छोड़नी है। <coughs> इसी तरीके से टॉप पे, टॉप पे आप कितना मार्जिन छोड़ना चाह रहे हैं, कितनी फ्री स्पेस छोड़ के आप इस डॉक्यूमेंट को प्रिंट करना चाह रहे हैं, उसके लिए लेफ्ट साइड पे ये मार्क जो लगे हुए हैं इसको आप यूज़ कर सकते हैं, ड्रैग कर सकते हैं। ये दो मार्क्स लगे हुए हैं, इनको आप यूज़ करके तो टॉप मार्जिन भी सेट कर सकते हैं। इसी तरीके से एक कॉलम की आपने जो विड्थ है वो कितनी करनी है, इस कॉलम की विड्थ को अगर आप एडजस्ट करना चाहें तो ओरिजिनल फाइल में जाके भी कर सकते हैं और यहाँ से भी कर सकते हैं। ये देखिएगा ऊपर जो मार्क लगा हुआ है ये वाला, इस मार्क के ऊपर माउस को लाएंगे तो ये इस तरीके से एक्सपेंशन का बटन बन जाएगा। ये इस पर क्लिक करके आप इसे ड्रैग करेंगे लेफ्ट या राइट तो कॉलम की जो विड्थ है वो कम ज़्यादा हो सकती है इससे, ये देखिएगा। और इसी तरीके से दो कॉलम्स के दरमियान आपको ये मार्क नज़र आएगा। देखिए ये वाला कॉलम है और ये दरमियान में मार्क नज़र आ रहा है, ये इस कॉलम की विड्थ को एडजस्ट करने के लिए। इसी तरीके से हर कॉलम के राइट साइड पे ऊपर मार्क्स अवेलेबल हैं, इनके ज़रिए से आप कॉलम की विड्थ एडजस्ट कर सकते हैं। <coughs> बॉटम पे आते हैं वापस, ये ऑप्शन थी शो मार्जिन्स वाली, ये वाली। इस ऑप्शन पे दोबारा क्लिक कर देंगे तो ये जो मार्जिन्स की जगह पे आपको ये पॉइंट्स शो में ब्लैक कलर के बॉक्सेस छोटे से ये गायब हो जाएंगे, ये देखिएगा।
उसके साथ ही एक और ऑप्शन है जूम टू पेज, इस ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। इस ऑप्शन पे क्लिक करने से जो करंट पेज है वो थोड़ा सा बड़ा होकर आपको नजर आ जाएगा, एक सिंगल पेज। अब मैं दोबारा से इसकी कुछ सेटिंग कर रहा हूँ। अब नीचे आए, इस ऑप्शन को मैंने क्लिक किया, शो मार्जिन वाली ऑप्शन को। अब लेफ्ट साइड पे जो ऑप्शन है उसको हम गो थ्रू करते हैं वन बाय वन। इन सारी ऑप्शन को देखेंगे कि ये ऑप्शंस क्या करती हैं, इनका ऑब्जेक्टिव क्या है। <coughs> इससे पहले हम वापस जाएंगे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के अंदर। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के अंदर जो डाटा है उसे भी हम देख लेते हैं एक नज़र, और फिर वापस इसी प्रीव्यू के अंदर आके उस डाटा को हम दोबारा से देखेंगे। तो वापस नॉर्मल व्यू में जाने के लिए आप एस्केप की की प्रेस कर सकते हैं, और दूसरा ये ऊपर एक बैक का बटन बना हुआ है, इसके ऊपर क्लिक करने से भी आप बैक व्यू में चले जाएंगे, यानी जो नॉर्मल व्यू एक्सेल का उसमें चले जाएंगे। इस पर क्लिक किया तो ये एक्सेल का नॉर्मल व्यू आपके सामने आ चुका हुआ है। अब इसमें डाटा हमारे सामने डिफरेंट कॉलम्स के अंदर है। कॉलम ए से लेके कॉलम एफ तक जो है ये डाटा हमारे सामने है। ये देखिएगा, कॉलम ए से लेके तो कॉलम एफ तक ये डाटा है हमारे पास, और ऑनवर्ड नीचे काफ़ी ज़्यादा रोज़ का डाटा है। इसी डाटे को हम प्रिंट करने के लिए जा रहे हैं। तो अब मैं दोबारा वापस प्रिंट प्रीव्यू वाले व्यू में आता हूँ और वहाँ से देखेंगे ये ऑप्शंस क्या करती हैं, जो फर्दर ऑप्शंस हैं। तो प्रिंट प्रीव्यू में आने के लिए अभी हमने पहले क्या किया था, फाइल टैब पे क्लिक किया था और उसके बाद प्रिंट की ऑप्शन पे आए थे। तो आपके सामने प्रिंट प्रीव्यू आ गया था इस फाइल का, प्रिंट प्रीव्यू यानी वो व्यू जिसमें आप Print Settings कर सकते हैं। उसी व्यू में आने के लिए शॉर्टकट की भी अवेलेबल है, कंट्रोल पी प्रेस करेंगे तो आप उसी व्यू में आ जाएंगे। वही वाला व्यू जो आप फाइल पे क्लिक करके और प्रिंट पे क्लिक करके आप देखते हैं, कंट्रोल पी करने से भी आप उसी व्यू में आ जाएंगे। मैं कंट्रोल पी प्रेस कर रहा हूँ, ये देखिएगा हम उसी व्यू में वापस आ चुके हैं। <coughs> अब इसमें देखते हैं वन बाय वन ये सारी की सारी ऑप्शंस क्या हैं। एक चीज़ आप याद रखिएगा कि हमारा जो डॉक्यूमेंट है, हमारी जो फाइल है, इसके सिक्स पेजेस बनने हैं। ये इन्फॉर्मेशन हमें यहाँ से बॉटम से मिल गई थी। ये देखें यहाँ पे लिखा हुआ वन ऑफ सिक्स, और साथ इस ऑप्शन के राइट साइड पे देखिएगा एक बटन सा बना हुआ है, ये नेक्स्ट पेज को व्यू करने के लिए। अभी फर्स्ट पेज हमें नजर आ रहा है, इस ऑप्शन पे क्लिक करने से, इस बटन पे क्लिक करने से आप नेक्स्ट पेज की तरफ मूव कर जाएंगे, नेक्स्ट पेज का डाटा आपको नजर आएगा। ये देखिएगा ये सेकंड पेज ऊपर नजर आ रहा है आपको, और इस पर बार बार क्लिक करने से क्या होगा, आप नेक्स्ट पेज की तरफ मूव करते जाएंगे। देखिएगा इस इस वक्त हम लास्ट पेज देख रहे हैं, सिक्स्थ पेज हम देख रहे हैं। नीचे जगह ब्लैंक है, यहाँ पे डाटा ख़त्म हो चुका हुआ है। तो यूँ आप स्क्रॉल कर सकते हैं इन बटन्स को इस्तेमाल करके। अब आते हैं लेफ्ट साइड पे।
इसमें देखिएगा प्रिंट के बटन के साथ राइट साइड पे एक ऑप्शन है जिसका नाम है कॉपीज। इस बॉक्स के अंदर अभी फ़िलहाल वन लिखा हुआ है। <coughs> आप इसमें डिफाइन करेंगे कि आपने इस फाइल की कितनी नंबर ऑफ कॉपीज़ प्रिंट करनी है। अगर आप एक ही कॉपी प्रिंट करना चाह रहे करना चाह रहे हैं तो आप वन रहने दें और प्रिंट पे क्लिक कर दें। इस सिक्स पेजेस का एक सेट बन के निकल आएगा। पहले फर्स्ट पेज प्रिंट होगा, फिर second, third, fourth, six, six pages print होके आ जाएंगे, एक कॉपी इस डॉक्यूमेंट की आपके सामने आ जाएगी। लेकिन फ़र्ज़ करें अगर हम ये चाहते हैं कि दो कॉपीज़ इस फाइल की प्रिंट हों तो यहाँ पे हम नंबर बढ़ा देंगे, इस तरीके से टू कर देंगे। अब क्या होगा कि पेज नंबर वन से सिक्स तक प्रिंटर से डॉक्यूमेंट्स बाहर आ जाएंगे, फिर दोबारा वन से सिक्स तक जो है ना वो दोबारा प्रिंटिंग कर देगा, दो कॉपीज़ इस फाइल के आपके सामने प्रिंट होके आ जाएंगी। इसी तरीके से नंबर ऑफ़ कॉपीज़ आप ज़्यादा करना चाहें तो यहाँ से ज़्यादा कर दें। जितनी नंबर ऑफ़ कॉपीज़ आप यहाँ पे सेट करके प्रिंट पे क्लिक करेंगे उतनी नंबर ऑफ़ कॉपीज़ जो है ना इस डॉक्यूमेंट की प्रिंट हो जाएंगी। उसके बाद नीचे आते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है प्रिंटर और ये ड्रॉप डाउन एरो है, इसके ज़रिए से आप प्रिंटर सेलेक्ट कर सकते हैं कि इस फाइल का प्रिंट आप किस प्रिंटर पे भेजना भेजना चाह रहे हैं। बाज़ औक़ात ये होता है कि आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं और आप एक वक्त में एक से ज़्यादा प्रिंटर्स के साथ अटैच्ड हैं नेटवर्क के थ्रू। आपके अपने सिस्टम के साथ भी प्रिंटर लगा हुआ है और आप सर्वर से भी कनेक्टेड हैं, सर्वर के साथ भी प्रिंटर लगा हुआ है, और आप मिसाल के तौर पर टॉप फ्लोर के ऊपर एक प्रिंटर पड़ा हुआ है, उसके साथ भी आप नेटवर्क के थ्रू अटैच्ड हैं। तो तीन चार प्रिंटर्स हैं जिनके जो आपके सिस्टम में इंस्टॉल्ड हैं, उनकी एक्सेस आपके पास अवेलेबल है। तो जितने प्रिंटर्स के साथ आप नेटवर्क के थ्रू अटैच होंगे उनके नाम यहाँ पे इस ड्रॉप डाउन के अंदर आ रहे होंगे। तो यहाँ से हम ऐसे क्लिक करेंगे और जो प्रिंटर, जिस प्रिंटर पे आप प्रिंट भेजना चाह रहे हैं वो यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद फिर प्रिंट पे क्लिक कर देंगे तो ये डॉक्यूमेंट उस प्रिंटर पे जाके प्रिंट होगा जो आपने यहाँ से सिलेक्ट किया होगा। तो यहाँ से हम प्रिंटर सिलेक्ट कर सकते हैं आसानी से। और ये देखिएगा कि जब आप प्रिंटर सेलेक्ट करेंगे तो प्रिंटर के नीचे उसका कुछ स्टेटस लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है रेडी, ये देखिएगा ये रेडी लिखा हुआ है और नीचे भी यहाँ पे टिप लिखी हुई आ रही है प्रिंटर स्टेटस क्या है, रेडी। रेडी का मतलब है कि वो जो प्रिंटर है जो आपने यहाँ पे सिलेक्ट किया हुआ है ये प्रिंटर इस वक्त रेडी है, एक्टिव है, आप प्रिंट भेजेंगे तो उससे वहाँ, वहाँ से डॉक्यूमेंट प्रिंट हो जाएगा। बाज़ औक़ात यहाँ पे रेडी की बजाय कुछ और लिखा हुआ आता है, फेल्ड लिखा हुआ आ जाता है, ऑफलाइन लिखा हुआ आ जाता है। तो ऑफलाइन का मतलब ये है कि आप फ़िलहाल उस प्रिंटर के साथ जिसके साथ आप कनेक्टेड हैं वो प्रिंटर फ़िलहाल एक्टिव नहीं है, ऑफ पड़ा हुआ है, या जिस सिस्टम के साथ वो अटैच है सर्वर के साथ वो सर्वर ऑफ पड़ा हुआ है। यानी अभी आप अगर प्रिंट की कमांड उसके ऊपर भेजेंगे तो वहाँ से डॉक्यूमेंट प्रिंट नहीं होगा क्योंकि वो वो जो प्रिंटर है आपकी एक्सेस में अभी नहीं है किसी वजह से। तो यहाँ से स्टेटस आपको पता चलेगा। अगर रेडी होगा तो फिर आप प्रिंट भेज सकते हैं। नीचे आते हैं फर्दर, ये सेटिंग्स के अंदर कुछ ऑप्शन हैं। <coughs> इसमें ड्रॉप डाउन जो एरो बना हुआ है इस पर क्लिक करें तो हमारे सामने ये तीन ऑप्शंस नज़र आ रही हैं। इसमें सबसे पहले है print active sheets. By default यही, अ, जो ऑप्शन है एक्टिव होती है। इस ऑप्शन का मतलब क्या है? इस ऑप्शन का मतलब ये है कि एक्सेल की फाइल के अंदर आपने बैक एंड पे, अ, जो शीट एक्टिव की हुई है सिर्फ उसी शीट को आप प्रिंट करना चाह रहे हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं बैक एंड पे जाके ओरिजिनल डाटा को एक दफ़ा व्यू कर लेते हैं और देखते हैं ये शीट्स क्या होती हैं। ऑल्दो कि हमने इसको पहले डिस्कस किया हुआ है, तो मैं बैक एंड पे जा रहा हूँ। ये बैक वाले बटन पे मैंने क्लिक किया, देखिएगा इस बटन पे क्लिक करने से क्या होगा, हम वापस, अ, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट में चले जाएंगे। <coughs> अब इसमें बॉटम पे आए ज़रा, ये बॉटम पे आए जहाँ पे शीट्स बनी हुई हैं और शीट्स के डिफरेंट नाम लिखे हुए हैं। आपको, अ, स्टार्ट में बताया था कि एक्सेल के अंदर हम जो फाइल क्रिएट करते हैं उसे वर्कबुक का नाम देते हैं और वर्कबुक के अंदर डिफरेंट शीट्स आप ऐड कर सकते हैं बॉटम के ऊपर। तो ये नीचे शीट्स ऐड हुई हैं, जिस शीट के ऊपर हमारा डाटा इस वक्त पड़ा हुआ है उसका नाम सोर्स डाटा है, नीचे आपको नज़र आ रहा है। ये सोर्स डाटा वाली शीट है, उसके ऊपर ये सारे का सारा डाटा अवेलेबल है। और प्रिंट प्रीव्यू में जाके अगर हम, जब हमने देखा था उस वक्त भी यही वाला डाटा आपको नज़र आ रहा था। इसके अलावा और भी शीट्स अवेलेबल हैं, आप देखिएगा ये बाय प्रोडक्ट के नाम से एक शीट अवेलेबल है, इस पर क्लिक करने से इसके ऊपर जो डाटा अवेलेबल है वो हमारे सामने अब नज़र आ रहा है। उसके बाद बाय प्रोडक्ट कस्टमर के नाम से एक शीट है, इसका डाटा हमारे सामने देखिए आपको नज़र आ रहा है। <coughs> तो नीचे बॉटम पे मल्टीपल शीट्स हैं, अ, जो इस डॉक्यूमेंट का पार्ट है, इस फाइल का पार्ट है। यानी इस वर्कबुक के अंदर मल्टीपल शीट्स अवेलेबल है। नीचे जो सबसे पहली शीट है उसका नाम है सोर्स डाटा, ये वाला। तो अब एक्सेल की जो ऑप्शन थी, अ, जो अभी हम देख रहे थे जिसमें लिखा हुआ था प्रिंट एक्टिव शीट, उस ऑप्शन को सिलेक्ट करने से क्या होगा कि बैकएंड पे यहाँ पे आपकी जो शीट एक्टिव है जिस पे आपने क्लिक किया हुआ है और उसका डाटा आपको नज़र आ रहा है, आप अगर सिर्फ उस डाटे को प्रिंट करना चाह रहे हैं, उस शीट को प्रिंट करना चाह रहे हैं, तो फिर आप उसी ऑप्शन को एक्टिव रहने देंगे, प्रिंट एक्टिव शीट वाली ऑप्शन को एक्टिव रहने देंगे और प्रिंट कर देंगे। ये वाली शीट का सारा डाटा प्रिंट होकर आ जाएगा। लेकिन अगर आप ये चाहते हैं कि मैं पूरी की पूरी वर्कबुक के अंदर जितनी भी शीट्स हैं, जैसे ये सोर्स डाटा भी है, बाय प्रोडक्ट भी है और ऑनवर्ड, ये सारी शीट्स नीचे आ रही हैं, आप एक वक्त में सारी शीट्स का डाटा प्रिंट करना चाह रहे हैं तो उसके लिए वहाँ ऑप्शन अवेलेबल है। हम उस ऑप्शन को देखते हैं वो कौन सी है। दोबारा से आएंगे प्रिंट में, प्रिंट प्रीव्यू में कंट्रोल पी प्रेस किया मैंने, यहाँ पे आते हैं, ये देखिएगा प्रिंट एक्टिव शीट, इसके नीचे लिखा हुआ है only print the active sheets. आपने बैक एंड पे जो शीट सिलेक्ट की हुई है वो एक्टिव शीट कहलाती है और उसको आप सिर्फ और सिर्फ प्रिंट कर सकते हैं इस ऑप्शन को यूज़ करके। यहाँ पे नीचे आते हैं <coughs> सेकंड ऑप्शन print entire workbook, ये वो ऑप्शन है जिसके ज़रिए से आप सारी शीट्स का डाटा प्रिंट कर सकते हैं। यानी first sheet, second, third onward जितनी भी शीट्स आपने वर्कबुक के अंदर ऐड की हुई हैं उनके ऊपर डाटा मौजूद है, आप सबको इकट्ठा ही प्रिंट करना चाह रहे हैं तो ये सेकंड ऑप्शन अवेलेबल है प्रिंट एंटायर वर्कबुक। इस पर क्लिक करने से क्या होगा कि सारी की सारी शीट्स के ऊपर जो डाटा है वो एक ही वक्त में प्रिंट हो जाएगा। अभी देखिएगा ये हमने ऑप्शन ये वाली सिलेक्ट की हुई थी प्रिंट एक्टिव शीट्स, और बैकएंड पे एक सिंगल शीट हमने जो ओपन की हुई है उसका डाटा आपके सामने यहाँ पे नज़र आ रहा है आपको ये। और आपको याद होगा कि ये सिक्स पेजेस का डाटा है, सिक्स पेजेस पे ये प्रिंट होगा। लेकिन अगर हम प्रिंट एंटायर शीट कर, एंटायर वर्कबुक कर देंगे, ये सेकंड ऑप्शन ये वाली यूज़ करेंगे, तो अब जाहिर बात है आपका जो डाटा प्रिंट होगा वो सिक्स पेजेस पे नहीं होगा, सिक्स पेज पे तो फर्स्ट शीट का डाटा आ रहा है। तो जब हम इस ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे प्रिंट एंटायर वर्कबुक, तो इससे क्या होगा, आपका डाटा अब सिक्स पेजेस से बढ़ जाएगा, क्योंकि सेकंड थर्ड ऑनवर्ड जितनी शीट्स हैं सबका डाटा अब इकट्ठा ही प्रिंट होने जा रहे हैं, तो पेजेस भी आपके बढ़ जाएंगे। इस ऑप्शन में मैं क्लिक करता हूँ, देखते हैं नंबर ऑफ पेजेस पे क्या फ़र्क पड़ता है। प्रिंट एंटायर वर्कबुक, नीचे लिखा हुआ है print the entire workbook, click किया। अब आते हैं यहाँ पे और नंबर ऑफ पेजेस देखिएगा, ये बॉटम पे आके इस वक्त पेजेस जो है वो मेरे सामने नाइन हो चुके हैं, आपको नज़र आ रही हैं, देखिएगा नाइन पेजेस टोटल हो चुके हुए हैं। इसका मतलब है सिक्स पेजेस का, सिक्स जो पेजेस हैं वो तो फर्स्ट शीट के ऊपर जो डाटा था उसको प्रिंट करने के लिए इस्तेमाल होंगे, और बाकी थ्री फर्दर पेजेस ऐड हो चुके हुए हैं। इसका मतलब ये है कि सेकंड और थर्ड ऑनवर्ड जितनी शीट्स थी उनका डाटा फर्दर थ्री पेजेस को जो है ना वो कवर करेगा। फर्दर थ्री पेजेस इस्तेमाल होंगे पूरी इंटायर वर्कबुक को प्रिंट करने के लिए। अब फर्दर देखते हैं कि इसमें और क्या ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है उसी मेन्यू के अंदर। यहाँ पे यहाँ पे थर्ड ऑप्शन है प्रिंट सिलेक्शन। प्रिंट सिलेक्शन नीचे लिखा हुआ है only print the current selection. बाज़ औक़ात क्या होता है कि आपकी वर्कशीट के ऊपर बहुत ज़्यादा डाटा अवेलेबल है, आप सारे डाटे को प्रिंट नहीं करने करना चाह रहे, आप सिर्फ और सिर्फ कुछ सिलेक्टेड एरिया, कुछ सिलेक्टेड सेल जो है वो प्रिंट करना चाह रहे हैं, तो उसके लिए ये ऑप्शन अवेलेबल है प्रिंट सिलेक्शन के नाम से। इस ऑप्शन को यूज़ करने के लिए ज़रूरी है कि सबसे पहले आप वो डाटा सिलेक्ट करें बैक एंड पे जाके, नॉर्मल व्यू में जाके वो डाटा पहले सिलेक्ट कर लें और फिर आके इस ऑप्शन को आप सिलेक्ट कर लें इस ड्रॉप डाउन से, तो सिर्फ सिलेक्टेड जो आपका डाटा है वो प्रिंट में आएगा। इसको भी परफॉर्म करके देखते हैं। ये देखिएगा हम वापस बैक पे जा रहे हैं और इस डाटे के ऊपर आ गए हम। ये आपके सामने डाटा है। इस डाटे की मैं शुरू वाले कुछ रोज़ और कॉलम सेलेक्ट करता हूँ और देखते हैं कि वो अब प्रिंट उनको अगर हमने करना है तो कैसे करेंगे। यहाँ से सिलेक्ट किया हमने ऐसे, ये टेन रोज़ मैं कर रहा हूँ। ये देखिएगा टेन रोज़ तक डाटा मैंने सिलेक्ट कर लिया हुआ है। ऑल्दो कि शीट में डाटा काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन हम सिर्फ और सिर्फ इसकी जो टॉप टेन रोज़ है वो प्रिंट करना चाह रहे हैं। तो ये प्रिंट सिलेक्ट सिलेक्ट करने के बाद हम वापस आएंगे प्रिंट प्रीव्यू के अंदर। उसके लिए मैं कंट्रोल पी प्रेस कर रहा हूँ। <coughs> कंट्रोल पी, प्रिंट प्रीव्यू में आ गए। राइट साइड पे देखिए अभी आपको पूरी शीट ही प्रिंट प्रीव्यू में नज़र आ रही है। अब हम सिर्फ और सिर्फ सिलेक्टेड डाटा को प्रिंट करना चाह रहे हैं, तो उसके लिए यहाँ पे आएंगे इस ऑप्शन के ऊपर, यहाँ से हम करेंगे प्रिंट सिलेक्शन वाली ऑप्शन को सिलेक्ट, इस पर क्लिक किया। अब राइट साइड पे जो व्यू है वो देखिएगा रिड्यूस हो चुका हुआ है, इसमें सिर्फ और सिर्फ वो डाटा आपको नज़र आ रहा है जो हमने बैकएंड पे सिलेक्ट किया हुआ है। ये देखिए सिर्फ इतना सा एरिया, वो टेन रोज आपकी यहाँ पे प्रिंट प्रीव्यू में आपको नज़र आ रही हैं जो बैकएंड पे हमने सिलेक्ट की थी। तो इसमें दो काम आपको करने पड़ेंगे, बैकएंड पे जाके डाटा भी आपको जो स्पेसिफिक डाटा प्रिंट करने चाह रहे हैं उसे सिलेक्ट करना पड़ेगा। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आके आपको इस ऑप्शन को सिलेक्ट करना पड़ेगा, प्रिंट सिलेक्शन को। ये दो काम करेंगे तो फिर उतना डाटा जो आपने सिलेक्ट किया होगा वो आपको यहाँ पे नजर आएगा। प्रिंट के बटन पे क्लिक करने से, इस ऊपर वाले बटन पे क्लिक करने से इतना ही डाटा प्रिंट के अंदर आ जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट आते हैं नीचे फर्दर इस ऑप्शन के ऊपर। यह प्रिंट एक्टिव शीट वाली जो फर्स्ट ऑप्शन है, जो नॉर्मल ऑप्शन होती है, उसे एक्टिव कर रहा हूँ। अब यहाँ पे आ जाए, ये लिखा हुआ है पेजेस, पेजेस, उसके बाद एक ये बॉक्स ब्लैंक अवेलेबल है टू दिस ब्लैंक बॉक्स। इसमें हम नंबर लिख सकते हैं कि फ़र्ज़ करें जैसे हमारा जो डाटा था सिक्स पेजेस पे प्रिंट हो रहा था फर्स्ट शीट का, हम ये चाहते हैं कि सिर्फ पेज नंबर वन से लेके थ्री तक हम प्रिंट करना चाह रहे हैं या पेज नंबर टू से लेके फाइव तक प्रिंट करना चाह रहे हैं, इसके अलावा बाकी पेजेस प्रिंट नहीं करना चाह रहे हैं, तो आप यहाँ पे रेंज स्पेसिफाई कर सकते हैं। यहाँ पे लिखेंगे हम टू और यहाँ पे आके लिख देंगे हम <coughs> फाइव, पेजेस टू टू फाइव। ये देखिए मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया पेजेस टू टू फाइव। तो अब क्या होगा, जैसे ही मैं प्रिंट वाली कमांड पे क्लिक करूंगा तो एक्सेल जो प्रिंट करेगा पेज नंबर टू से लेके फाइव तक सिर्फ प्रिंट करेगा, फर्स्ट पेज और लास्ट पेज जो पेज नंबर सिक्स है वो प्रिंट में नहीं आएंगे। तो इस तरीके से आप रेंज भी स्पेसिफाई कर सकते हैं अगर आप कुछ स्पेसिफिक पेजेस प्रिंट करना चाह रहे हैं, तो यहाँ पे ये ऑप्शन अवेलेबल है। मैं इसको रिमूव कर रहा हूँ। अब नीचे आ जाइए, ये वाली ऑप्शन यहाँ पे लिखा हुआ है कोलेटेड, और साथ जो ड्रॉप डाउन एरो है उसमें देखते हैं और क्या ऑप्शन अवेलेबल है। ये अनकोलेटेड भी लिखा हुआ है। दो ऑप्शन है इस ड्रॉप डाउन के अंदर, एक का नाम है कोलेटेड और दूसरे का नाम है अनकोलेटेड। इन दो ऑप्शन को हम देखते हैं ये क्या है। <coughs> याद रखिएगा ये जो ऑप्शन है इस ड्रॉप डाउन के अंदर जो कोलेटेड और अनकोलेटेड की ऑप्शन है, इन दोनों ऑप्शंस का ताल्लुक नंबर ऑफ कॉपीज़ के साथ है। ऊपर ये वाली जो ऑप्शन हमने देखी थी जिसमें नंबर ऑफ कॉपीज़ आप मेंशन कर सकते हैं कितनी आपने करनी है, तो दोनों ऑप्शन का ताल्लुक इसके साथ है। अगर आप नंबर ऑफ कॉपीज़ एक से ज़्यादा करना चाह रहे हैं, दो तीन चार ऑनवर्ड ज़्यादा करना चाह रहे हैं, तो फिर कोलेटेड अनकोलेटेड का फ़र्क आपको पता चलेगा। अदरवाइज़ कोलेटेड पे क्लिक कर लें, अनकोलेटेड पे क्लिक कर लें, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा अगर यहाँ पे नंबर ऑफ कॉपीज़ वन है तो। नंबर ऑफ कॉपीज़ जब आप ज़्यादा करने जा रहे हैं उस वक्त देखते हैं कि उन दोनों ऑप्शन का डिफरेंस जो है वो क्या है। फ़र्ज़ करें हम नंबर ऑफ कॉपीज़ दो करना चाह रहे हैं, ये जो डॉक्यूमेंट है जो सिक्स पेजेस का था, इसमें जो हमारा डाटा है उसके पेजेस बन रहे हैं पेजेस वन टू सिक्स, सिक्स पेजेस जो है ना वो बन रहे हैं, सिक्स पेजेस पे डाटा प्रिंट होगा।
और उस उन सिक्स पेजेस की हम दो कॉपीज़ करना चाह रहे हैं। हमने वो यहाँ पे मेंशन कर दिया, ये देखिए मेंशन कर दिया कि हम दो कॉपीज़ करना चाह रहे हैं। अब ये दो कॉपीज़ सिक्स पेजेस की दो कॉपीज़ किस अंदाज में प्रिंट हों उसके लिए ये ऑप्शन नीचे अवेलेबल है। पहली ऑप्शन है कोलेटेड। कोलेटेड वाली ऑप्शन को क्लिक करने से क्या होगा, आपके डॉक्यूमेंट का जो फर्स्ट पेज है, फर्स्ट से लेके पेज नंबर सिक्स तक सबसे पहले एक सीक्वेंस में पेजेस प्रिंट हो जाएंगे। ये एक कॉपी बाहर आ गई सिक्स पेजेस की। फिर उसके बाद एक्सेल क्या करेगा, दोबारा से पेज नंबर वन से लेके पेज नंबर सिक्स तक दूसरी कॉपी भी प्रिंट करके बाहर निकाल देगा। ये जो तरीका है प्रिंटिंग का ये कहलाता है कोलेटेड। इसमें सारे पेजेस पहले प्रिंट होते हैं, उसके बाद सेकंड कॉपी के लिए फिर दोबारा से सारे पेजेस प्रिंट होते हैं। ये कोलेटेड प्रिंटिंग कहलाती है। मुझे उम्मीद है समझ आ गई होगी। ये देखिएगा नीचे नंबर भी, नंबर इसके लिखे हुए one two three one two three one two three. इसका मतलब क्या है कि आपकी जो फाइल है उसके पहले सारे पेजेस प्रिंट होंगे, पेज नंबर वन टू थ्री, फिर उसके बाद सेकंड कॉपी के लिए पेज नंबर वन टू थ्री प्रिंट होगा, फिर थर्ड कॉपी अगर आपने बनानी है तो उसका भी पेज नंबर वन टू थ्री इस तरीके से प्रिंट होगा। जितनी नंबर ऑफ कॉपीज बनानी है उतनी दफ़ा स्टार्ट से लेके एंड तक सारे पेजेस प्रिंट होते चले जाएंगे। ये कोलेटेड प्रिंटिंग कहलाती है। और उसके बाद अनकोलेटेड प्रिंटिंग। अनकोलेटेड इस ऑप्शन के अगर ऊपर हम क्लिक कर दें और पेजेस हमारे सिक्स हैं, नंबर ऑफ कॉपीज हम इन सिक्स पेजेस की दो करना चाह रहे हैं, वो हमने ऊपर सेटिंग कर दी हुई है और नीचे से आके हमने यहाँ से सिलेक्ट किया अनकोलेटेड। अब सीक्वेंस क्या होगा प्रिंटिंग का? अब सीक्वेंस ये होगा कि जब आप प्रिंट की कमांड पे क्लिक करेंगे तो एक्सेल क्या करेगा, सबसे पहले फर्स्ट पेज की दो कॉपीज प्रिंट करेगा, पेज नंबर वन दो दफ़ा प्रिंट होगा, फिर उसके बाद पेज नंबर टू दो दफ़ा प्रिंट होगा, पेज नंबर थ्री दो दफ़ा प्रिंट होगा। हर पेज जो है वो दो दो दफ़ा प्रिंट होगा, उतनी दफ़ा प्रिंट होगा जितनी नंबर ऑफ कॉपीज आपने ऊपर मेंशन की हुई है। ये कहलाती है अनकोलेटेड प्रिंटिंग। मुझे उम्मीद है समझ आ गई होगी आपको। मैं दोबारा एक्सप्लेन करता हूँ। <coughs> नंबर ऑफ कॉपीज हम दो करना चाह रहे हैं और अनकोलेटेड वे में करना चाह रहे हैं। इस ऑप्शन को सिलेक्ट करके आप प्रिंट पे क्लिक करेंगे तो क्या होगा कि आपका डॉक्यूमेंट जिसमें सिक्स पेजेस हैं, दो कॉपीज आप उसकी बनाना चाह रहे हैं, सेटिंग आपने कर दी अनकोलेटेड, तो अब एक्सेल क्या करेगा, फर्स्ट पेज की दो कॉपीज पहले प्रिंट करेगा, पेज वन पेज वन दो पेजेस बाहर आ जाएंगे, फिर उसके बाद पेज सेकंड पेज सेकंड, यानी सेकंड पेज की दो कॉपीज बाहर आ जाएंगी, फिर उसके बाद थर्ड पेज की दो कॉपीज आ जाएंगी, यानी page wise number of copies Excel बना के प्रिंट कर देगा। तो इसमें आप साथ मेंशन कर लें अनकोलेटेड प्रिंटिंग का मतलब क्या है कि जो नंबर ऑफ कॉपीज बनेंगी वो पेज वाइज बनेंगी। यहाँ पे लिख लीजिएगा जो कोलेटेड की ऑप्शन है इसके साथ लिख लें कि यहाँ पे file wise number of copies print होती हैं। नंबर ऑफ कॉपीज जो प्रिंट होती हैं वो फाइल वाइज, पूरी फाइल के जितने भी पेजेस हैं वो एक दफ़ा प्रिंट हो जाएंगे, फिर उसकी सेकंड कॉपी प्रिंट होगी, फिर थर्ड कॉपी प्रिंट होगी। तो इसमें file wise number of copies बनती हैं और अनकोलेटेड के अंदर page wise number of copies बनती हैं।
इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ आते हैं। पेज, ये जो ओरिएंटेशन की ऑप्शन है, इसमें लिखा हुआ है पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन। पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन क्या होती है? आपने देखा होगा बाज़ बुक्स ऐसी होती हैं कि उनका पेज यूं प्रिंट हो रहा होता है ऐसे इस अंदाज में। जैसे मैं आपको अभी दिखाता हूँ, ये पेज है मेरे पास ये वाला। तो अगर आप टॉप से डाउनवर्ड यूं प्रिंटिंग करना चाह रहे हैं कि यहाँ से डाटा स्टार्ट हो और नीचे की तरफ आ जाए, इस अंदाज में डाटा प्रिंट हो, तो इसे हम कहते हैं पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन। क्या आप अपने डॉक्यूमेंट की जो ओरिएंटेशन है, जो उसकी ऐसी डायरेक्शन है, वो पोर्ट्रेट रखना चाह रहे हैं। ये देखिएगा पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन के साथ लेफ्ट साइड पे ये आइकॉन भी बना हुआ है ये वाला, इस अंदाज में, यानी आप लेंथ वाइज प्रिंटिंग करना चाह रहे हैं यूँ, तो आप ये वाली ऑप्शन सेलेक्ट कर लेंगे। और इसके बाद दूसरी ऑप्शन जो इसी मेन्यू के अंदर अवेलेबल है उसको देखते हैं। ये देखिएगा कि राइट साइड पे जो प्रिंट प्रीव्यू आपको नज़र आ रहा है ये पोर्ट्रेट है, ये देखेंगे ये पोर्ट्रेट व्यू आपको नज़र आ रहा है। जो यहाँ पे ये वाला आइकॉन बना हुआ है उसी अंदाज में आपको डाटा यहाँ पे लेंथ वाइज नज़र आ रहा है। अब सेकंड ऑप्शन है, यहाँ से आके हम सिलेक्ट करेंगे पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन के बाद सेकंड जो ऑप्शन है वो है लैंडस्केप ओरिएंटेशन। लैंडस्केप ओरिएंटेशन में आप यूँ प्रिंट करते हैं, पेज आपका यूँ होता है, यानी हॉरिजॉन्टल उसकी लेंथ होती है और आप यूँ प्रिंटिंग करने, करना चाह रहे होते हैं। इस ऑप्शन को मैं सिलेक्ट करता हूँ, लैंडस्केप ओरिएंटेशन। राइट साइड पे जो व्यू है उसको आप देखते हैं कि उसमें क्या चेंजिंग्स आई। ये देखिएगा पेज आपका अब यूँ हो चुका हुआ है। इस तरह आपका, आपकी पेज की जो ओरिएंटेशन है, डायरेक्शन है, वो यूँ होगी और डाटा यूँ प्रिंट होना शुरू हो जाएगा। इसका फ़ायदा क्या होता है कि अगर आपके नंबर ऑफ कॉलम्स ज़्यादा हैं <coughs> और वो लेंथ वाइज जो आपकी पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन है उसमें जो कि पेज की विड्थ कम होती है उसमें नंबर ऑफ कॉलम्स कम एडजस्ट होंगे। अगर आपके नंबर ऑफ कॉलम्स ज़्यादा हैं, आप चाहते हैं सारे एक ही पेज पे प्रिंट में मुझे नजर आए, तो आप ओरिएंटेशन यहाँ से चेंज कर दें, लैंडस्केप कर दें। इससे क्या होगा, पेज यूँ आ जाएगा और उसकी विड्थ बढ़ जाएगी, नंबर ऑफ कॉलम ज़्यादा प्रिंट कर सकते हैं। और ज़ाहिर बात है फिर एक पेज पे नंबर ऑफ जो रोज़ हैं वो कम आएंगी, बाकी अगले पेज पे चली जाएंगी। बॉटम पे आके देखिए यहाँ पे नंबर ऑफ जो पेजेस हैं वो देखें बढ़ चुके हुए हैं। पहले सिक्स पेजेस पे डाटा प्रिंट हो रहा था, अब नाइन पेजेस पे हो रहा है, क्योंकि अब एक पेज पे कम रोज़ प्रिंट होंगी उसकी हाइट कम होने की वजह से। तो इस तरीके से आप ये दोनों सेटिंग्स कर सकते हैं, लैंडस्केप ओरिएंटेशन भी है और पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन में भी आप प्रिंटिंग कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन, नेक्स्ट ऑप्शन में यहाँ पे देखें लिखा हुआ है लेटर और नीचे कुछ उसकी मेजरमेंट भी है। ये असल में पेज का साइज है। ये वाली option practical point of view से अगर हम देखें तो ये ऑप्शन आमतौर पे सबसे पहले सेट की जाती है। आपने ये डिसाइड करना होता है कि मैं जो प्रिंट करने जा रहा हूँ अपना डॉक्यूमेंट, वो मैंने किस पेज साइज़ के ऊपर प्रिंट करना है, लेटर साइज़ के ऊपर करना है, ए फोर साइज़ के ऊपर करना है या किसी और साइज़ के ऊपर करना है। आमतौर पे ऑफिसेज के अंदर, ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो प्रिंटिंग होती है वो ए फोर साइज़ का जो पेपर है उसके ऊपर प्रिंटिंग होती है। तो यहाँ से हम उसे चेंज कर लेते हैं। यहाँ पे आएंगे, ये ऊपर एक लंबी लिस्ट आपको नज़र आ रही है जिसमें डिफरेंट साइज़ के पेपर हैं। इसमें ये ए फोर साइज़ का पेपर है, ये देखिएगा। <coughs> और इसमें नीचे उसकी डायमेंशन भी लिखी हुई है कि ए फोर साइज़ का जो पेज होता है उसकी विड्थ कितनी होती है, 8.27 इंचेस, और उसकी जो हाइट होती है 11.69 इंचेस। इस तरीके से हर साइज़ का जो पेज है उसकी डायमेंशंस लिखी हुई है। एग्जैक्टिव साइज़ का जो पेज है उसकी डायमेंशंस भी लिखी हुई है, ए थ्री साइज़ भी है और नीचे ऑनवर्ड ये डिफरेंट, अ, जो साइज़ हैं उनकी डायमेंशंस लिखी हुई हैं। बाज़ को ये क्वेश्चन में पूछ, पूछा जा सकता है आपको कि ए फोर साइज़ का जो पेज होता है उसकी विड्थ या हाइट कितनी होती है, आप यहाँ से आके देख के बता सकते हैं। आपको रट्टा लगाने की या मेमोराइज करने की ज़रूरत नहीं है। ये मैंने जैसे आपको शुरू में भी बताया था कि एक्सेल, वर्ड, पावर पॉइंट ये आप ड्यूरिंग एग्जाम ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ से आप आके इस ऑप्शन को देख सकते हैं, ए फोर साइज़ या कोई भी और साइज़ जो क्वेश्चन में पूछा गया है उसकी डायमेंशन क्या होती हैं, यहाँ से आप देख सकते हैं। बस ये आपको पता होना चाहिए कि ये जो ऑप्शन है कहाँ पे अवेलेबल है, प्रिंट में जाके और इस ड्रॉप डाउन के अंदर अवेलेबल है। ये ए फोर साइज़ मैंने कर दिया। जैसे ही मैंने यहाँ से पेपर साइज सेलेक्ट किया ए फोर, तो राइट साइड पे जो व्यू है वो भी अकॉर्डिंगली उसके हिसाब से एडजस्ट हो चुका हुआ है। ये देखिएगा, यहाँ से मैं, अ, अ, इसकी ओरिएंटेशन चेंज कर रहा हूँ, पोर्ट्रेट कर रहा हूँ पहले वाली, ये देखिएगा ए फोर साइज मैंने पेपर सेलेक्ट किया ए फोर साइज, तो अब ए फोर साइज़ की जो विड्थ होती है वो आमतौर पे थोड़ी सी कम होती है, इसलिए वो जो फोर्थ कॉलम था जो यहाँ पे प्रिंट हो रहा था अब यहाँ पे पूरा नहीं आ रहा है, एक्सेल ने उसे नेक्स्ट पेज पे शिफ्ट कर दिया है। नंबर ऑफ पेजेस बढ़ चुके हुए हैं। अगर आप देखें नीचे बॉटम पे आके तो नंबर ऑफ पेजेस सिक्स की बजाय ट्वेल्व हो चुके हुए हैं, यानी वो जो सिंगल कॉलम है, वो जो सिंगल कॉलम है वो स्किप होके राइट साइड पे चला गया और वो सारे का सारा, अ, जो पे, अ, राइट कॉलम था, लास्ट कॉलम था, वो अब नेक्स्ट सिक्स पेजेस के ऊपर प्रिंट हो रहा है। तो, अ, यहाँ से आप, अ, इसको सेट कर सकते हैं दोबारा से। ए फोर साइज़ की बजाय हम इसको दोबारा से लेटर साइज़ कर देते हैं। ए फोर साइज़ ही अगर इसे हम रहने देना चाहते हैं। और यहाँ पे एक और प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी आपको एक टिप बता दूँ कि अगर हम ये चाहते हैं कि वो जो लास्ट कॉलम यहाँ से स्किप हो चुका है, ये देखिएगा टॉप पे आके ये क्वार्टर वन टू थ्री और साथ क्वार्टर फोर भी था, तो क्वार्टर फोर यहाँ पे नज़र नहीं आ रहा। उसकी वजह क्या है कि ये जो स्पेस है क्वार्टर फोर के हिसाब से कम है, <coughs> इस स्पेस के अंदर वो पूरा नहीं आ रहा, एक्सेल ने उसे आगे शिफ्ट कर दिया है। हम चाहते हैं वो इसी पेज के ऊपर एडजस्ट हो जाए। तो इसके लिए मैंने आपको ऑप्शन एक बताई थी, ये देखिएगा मैं दोबारा से प्रिंट में आ रहा हूँ, बॉटम पे ये वाली ऑप्शन, ये वाली ऑप्शन शो मार्जिन्स, इस पे क्लिक करेंगे तो वो ऊपर जो पॉइंटर्स हैं वो आ जाएंगे, फिर उनको हम यूज़ करके <coughs> एडजस्टमेंट कर लेंगे। देखिएगा क्लिक किया मैंने इस पे, टॉप पे आ रहे हैं हम, ये मार्जिन आपको नज़र आ रहे हैं। इसमें ये जो राइट मार्जिन है ये वाला, इसको मैं ड्रैग करके थोड़ा सा इधर ले आऊँगा तो ये स्पेस ज़्यादा ज़्यादा हो जाएगी। अब इस स्पेस के ऊपर जो है वो हमारा लास्ट कॉलम अपीयर हो जाएगा। इसको मैं ड्रैग कर रहा हूँ राइट साइड की तरफ, ये देखिएगा मैंने जो राइट साइड का मार्जिन है वो कम कर दिया, यानी जो ब्लैंक स्पेस हमने छोड़नी है वो कम कर दी। अब वो जो कॉलम स्किप हो गया, आगे चला गया था, वो इसी पेज के ऊपर आ चुका हुआ है। पूरा डॉक्यूमेंट आपको यहाँ, यहाँ पे अब व्यू में नजर आ रहा है। अब देखते हैं नंबर ऑफ पेजेस कितने हैं। बॉटम पे आके नंबर ऑफ पेजेस अब वही टोटल सिक्स पेजेस बन चुके हैं। Next option page, paper size जो है उसके बाद नीचे वाली जो ऑप्शन है उसमें ड्रॉप डाउन पे मैंने क्लिक किया। अब इसको देखते हैं कि ये वाली जो ऑप्शन है ये क्या करती हैं, इन ऑप्शंस का ऑब्जेक्टिव क्या है। ये देखिएगा इसमें आ, सबसे पहले अगर आप देखें इस ऑप्शन को हम अंडरस्टैंड करेंगे, ये नॉर्मल वाली जो ऑप्शन है ये क्या है, फिर वाइड और नैरो वाली ऑप्शन क्या है। ये असल में पेज के ऊपर टॉप साइड पे, बॉटम साइड पे, लेफ्ट राइट साइड पे जो मार्जिन्स आपने छोड़ने हैं वो कितने छोड़ने हैं मार्जिन्स आपने, तो उसको एडजस्ट करने के लिए ये ऑप्शन है। इस नॉर्मल पे क्लिक करेंगे, नॉर्मल पे क्लिक करने से क्या होगा, आपके टॉप बॉटम लेफ्ट राइट जो मार्जिन्स एक्सेल, मार्जिन्स का मतलब होता है फ्री स्पेस जिस पे आप प्रिंटिंग नहीं करना चाह रहे, खाली छोड़ना चाह रहे हैं, वो आप कितनी छोड़ना चाह रहे हैं ये देखिएगा। अगर आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो टॉप साइड से पॉइंट सेवन फाइव इंचेस वो स्पेस छोड़ देगा, ये वाली स्पेस, ये टॉप मार्जिन है। और अगर आप बॉटम वाली साइड पे देखिएगा, बॉटम वाली साइड से भी पॉइंट सेवन फाइव इंचेस एक्सेल जो है फ्री स्पेस छोड़ देगा, वहाँ डाटा प्रिंट नहीं करेगा, ये देखिएगा इतनी स्पेस छोड़ देगा। और लेफ्ट राइट मार्जिन में पॉइंट सेवन सेवन इंचेस जो है वो छोड़ देगा, और हेडर फुटर के लिए पॉइंट थ्री इंचेस। ये उस सूरत में है जब आप इस नॉर्मल वाली ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो ये मार्जिन इस फाइल के ऊपर अप्लाई हो जाएंगे। <coughs> और सेकंड ऑप्शन है वाइड। वाइड के ऊपर क्लिक करने से क्या होगा, देखिएगा वाइड का मतलब ये है कि हम मार्जिन्स थोड़े ज़्यादा रखना चाह रहे हैं, जो फ्री स्पेस चारों तरफ है वो हम ज़्यादा छोड़ना चाह रहे हैं। तो वाइड वाली ऑप्शन पे क्लिक करने से क्या होगा, top bottom left right side से एक्सेल वन वन इंच की स्पेस छोड़ देगा, वहाँ पे डाटा प्रिंट नहीं होगा। और हेडर और फुटर के लिए पॉइंट फाइव इंच स्पेस छोड़ देगा। हेडर फुटर मैंने आपको शुरू में बताया था जब हम पेज लेआउट व्यू देख रहे थे कि हेडर वो टेक्स्ट वगैरह या इमेजेस होते हैं जो टॉप साइड पे आप रिपीट करवाना चाह रहे होते हैं हर पेज पे। तो इस तरीके से फुटर वो टेक्स्ट या इमेजेस होते हैं जो आप फुटर पे यानी बॉटम साइड पे रिपीट करवाना चाह रहे होते हैं। तो उसके लिए आपने कितनी स्पेस छोड़नी है वो इस मार्जिन के अंदर, वाइड मार्जिन के अंदर पॉइंट फाइव इंचेस है। उसके बाद थर्ड ऑप्शन देखें नैरो। नैरो पे क्लिक करने से क्या होगा कि आपकी जो मार्जिन की सेटिंग होगी वो इस, वो ये वाली होगी, टॉप और बॉटम के लिए point seven inches, top margin bottom margin point seven five inches जो है ना वो फ्री स्पेस छोड़ दिए, छोड़ देगा एक्सेल। और लेफ्ट राइट जो मार्जिन है उसके लिए point two five inches space सिर्फ छोड़ेगा, यानी नैरो मार्जिन है जो है ना वो ये नैरो मार्जिन की सेटिंग के अंदर ये मेजरमेंट अवेलेबल है।
उसके बाद नीचे बॉटम पे अगर आप देखें तो ये कस्टम मार्जिन की एक ऑप्शन लिखी हुई है। अगर आपको यहाँ पे नज़र आ रही है, देखिएगा स्क्रीन पे कस्टम मार्जिन के नाम से ऑप्शन है। इस पे क्लिक करने से क्या होगा, आपके सामने एक और विंडो ओपन हो जाएगी। विंडो ओपन हो जाएगी और उसमें आप अपनी मर्जी से मार्जिन सेट कर सकते हैं कि टॉप से, बॉटम से, लेफ्ट राइट से मैं इतने इतने मार्जिन जो है वो छोड़ना चाह रहा हूँ। यहाँ तो चूँकि फिक्स है, नॉर्मल वाली ऑप्शन पे क्लिक करने से ये अप्लाई होंगे, वाइड पे ये अप्लाई होंगे, नैरो पे ये अप्लाई होंगे। लेकिन आप अपनी मर्जी से छोड़ना चाह रहे हैं, टॉप बॉटम अपनी मर्जी से सेट करना चाह रहे हैं, लेफ्ट राइट मार्जिन अपनी मर्जी से सेट करना चाह रहे हैं, तो आप कस्टम मार्जिन में आ जाएंगे। इस पर क्लिक किया मैंने, ये हमारे सामने एक विंडो ओपन हो चुकी है, देखिएगा। इस विंडो का नाम है पेज सेटअप और इसमें ये मार्जिन वाला टैब इस वक्त एक्टिव है और उसमें टॉप साइड से कितना मार्जिन आपने छोड़ना है, बॉटम साइड से, लेफ्ट राइट साइड से कितना मार्जिन छोड़ना है वो यहाँ मेंशन कर सकते हैं, और हेडर और फुटर के लिए कितना मार्जिन छोड़ना है इसे आप इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हैं इन सारी मेजरमेंट्स को। उसके बाद next last option, bottom side पे अगर आप देखें तो ये लास्ट ऑप्शन आपको Print Settings में नज़र आ रही है। आ, इसमें देखते हैं कि इस ड्रॉप डाउन एरो के अंदर क्या क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं। इसमें ये फर्स्ट और ये जो सेकंड ऑप्शन है fit sheet on one page, पहले इसको देखते हैं। Fit sheet on one page, और इसके नीचे इसका डिस्क्रिप्शन भी लिखा हुआ है, डिटेल भी लिखी हुई है कि इस ऑप्शन पे क्लिक करने से क्या होगा। ये देखिएगा, shrink the print out so that it fits on one page. इस ऑप्शन पे क्लिक करने से क्या होगा, एक्सेल आपके डाटे को इतना श्रिंक कर देगा कि वो एक पेज के ऊपर फिट हो जाएगा। आप देखिएगा बाज़ औक़ात ये होता है कि आपका डाटा जो है वो इस तरीके से है, यूं आपने एक्सेल की फाइल जो क्रिएट की हुई है उसके अंदर आपका डाटा इस तरीके से अवेलेबल है, ये डाटा को रिप्रेजेंट कर रहा है ये बॉक्स। जब आपने प्रिंट में आके देखा तो सिर्फ इतना डाटा आपका प्रिंट में आ रहा है, ये राइट साइड वाला जो डाटा है ये अगले पेजेस पे जा रहा है, ये कुछ एक्स्ट्रा कॉलम्स हैं जो अगले पेज पे जा रहे हैं, और बॉटम साइड से बॉटम साइड से भी कुछ एक्स्ट्रा रोज हैं जो अगले पेज पे जा रही हैं। सिर्फ इतना इतना डाटा आपका फर्स्ट पेज पे, एक पेज पे प्रिंट हो रहा है। ये देखिए इतना डाटा, ये वाला जो डाटा है ना, ये वाला, ये आपका फर्स्ट पेज पे आ रहा है और बाकी राइट साइड से और बॉटम साइड से कुछ एक्स्ट्रा कॉलम और एक्स्ट्रा रोज जो है वो अगले पेजेस पे शिफ्ट हो रही हैं। तो हम ये चाहते हैं कि सारे का सारा डाटा श्रिंक हो जाए, इतना एक्सेल उसको श्रिंक कर दे कि वो एक ही पेज पे फिट हो जाए। तो इस पर्पज़ के लिए आप फिर क्या करते हैं, ये वाली ऑप्शन यूज़ करते हैं। <coughs> ये वाली ऑप्शन, ये काम आप मैनुअल भी कर सकते हैं, अपने कॉलम्स की विड्थ को एडजस्ट करेंगे, आप रोज़ की हाइट वगैरह को एडजस्ट करेंगे, लेकिन ये मैनुअल वर्किंग थोड़ी लेंथी हो जाती है, टाइम ज़्यादा लग जाता है। तो आप एक्सेल के ऊपर डाल दें ये काम। एक्सेल के अंदर ऑप्शन अवेलेबल है, आप इस ऑप्शन पे क्लिक करें fit sheet on one page, यानी जितने भी कॉलम्स हैं, जितनी भी रोज़ हैं, वो सारी की सारी एक ही पेज पे फिट हो जाएं। तो इसके लिए एक्सेल क्या करेगा, आपके डाटे के साइज़ को थोड़ा रिड्यूस करेगा, वो शॉर्ट होके उसका फ़ॉन्ट ज़रा कम होके एक पेज पे आ, पूरा आ जाएगा। इतना वो उसको छोटा करेगा कि सारा डाटा एक ही पेज पे प्रिंट में आ जाए। तो ये फर्स्ट ऑप्शन का ऑब्जेक्टिव मेन ये है।
Second option, fit all columns on one page. इस ऑप्शन का ऑब्जेक्टिव क्या है? बाज़ औक़ात ये होता है कि आपका जो पेज है वो इस अंदाज में है, आपने डाटा जो मेंशन किया हुआ है एक्सेल की फाइल के ऊपर, उसकी विड्थ ज़्यादा है और उसकी जो हाइट है वो नॉर्मल हाइट है। जितनी रोज़ आपकी यहाँ पे, जितनी रोज़ का डाटा है उतनी रोज़ एक पे, एक ही पेज के ऊपर प्रिंट हो रही हैं, लेकिन जो कॉलम है वो कॉलम जो है वो राइट साइड की तरफ जा रही है। ये वाले कॉलम आपके एक पेज पे पूरे आ रहे हैं, लेकिन कुछ सात और कॉलम्स हैं जो एक पेज पे प्रिंट नहीं हो रहे, पेज की विड्थ कम है। आप प्रिंट प्रीव्यू में आके देखेंगे, आपको ये सारी चीज़ें आइडिया होती रहेंगी कि मेरा जो डाटा एक पेज पे पूरा आ रहा है कि नहीं आ रहा। तो बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि आपने जो डॉक्यूमेंट बनाया हुआ है उसमें नंबर ऑफ कॉलम्स ज़्यादा हैं, ऐसे नंबर ऑफ कॉलम्स ज़्यादा हैं, वो सारे के सारे एक ही पेज की विड्थ के ऊपर एडजस्ट नहीं हो रहे, कुछ कॉलम्स नेक्स्ट पेज की तरफ जा रहे हैं। तो आप ये अगर चाहते हैं कि सारे के सारे पेजेस एक ही पेज के ऊपर आ जाएँ, फर्स्ट पेज के ऊपर ही आ जाएँ, तो इसके लिए आप इस ऑप्शन को यूज़ करेंगे, fit all columns on one page. सारे के सारे कॉलम्स को एक पेज पे फिट करो। तो एक्सेल क्या करेगा, इस डाटे को इतना श्रिंक करेगा, इतना श्रिंक करेगा कि ये सारे के सारे कॉलम जो है ना वो एक पेज पे यहाँ तक जो है ना एडजस्ट हो जाए। इस ऑप्शन में और इस ऑप्शन में फ़र्क है। इसमें एक्सेल क्या करता है, कॉलम को भी श्रिंक करता है, रो को भी श्रिंक करता है, दोनों डायरेक्शन में ये श्रिंकिंग होती है। और एक्सेल देखता है कि सारे का सारा डाटा मैं कितना रिड्यूस करूं कि वो एक पेज पे आ जाए। और इसमें एक्सेल ये देखेगा कि मैं सारे को सारे डाटे को कितना श्रिंक करूं कि सारे कॉलम्स एक पेज पे आ जाए। रोज ज़रूरी नहीं है कि एक पेज पे हो सकता है आपका डाटा नीचे की तरफ जा रहा हो, ऐसे और भी डाटा हो तो वो नेक्स्ट पेज पे एक्सेल उसको प्रिंट कर देगा, लेकिन विड्थ उसकी एक पेज के बराबर रखेगा। कॉलम को इतना श्रिंक करेगा सारे कॉलम्स एक पेज पे नजर आ जाएं, और रोज़ अगर ज़्यादा हैं तो वो फिर अगले पेज पे प्रिंट हो जाएंगी, रोज़ को श्रिंक नहीं करेगा एक्सेल। तो ये इन दोनों के अंदर ये फ़र्क है। Third option, fit all rows on one page. इस ये ऑप्शन जो है ऊपर वाली ऑप्शन का उलट है। ये देखिएगा, फ़र्ज़ करें आपका डाटा इस तरीके से है, उसकी विड्थ इतनी है कि एक पेज पे पूरी आ जाए। ये देखिए, ये विड्थ उसकी, आपके डाटा की जो विड्थ है वो इतनी है कि एक पेज पे आसानी से आ सकती है। पेज की जो विड्थ है जिस पे आपने प्रिंट करना है उस पेज की विड्थ और डाटा की विड्थ बराबर है। आपका ये डाटा एक पेज पे फिट हो जाएगा। लेकिन आपका ये जो डाटा है, ये वाला नीचे वाला, ये एक्स्ट्रा रोज हैं जो नेक्स्ट पेज की तरफ जा रही हैं। सिर्फ इतनी रोज एक पेज पे एडजस्ट हो रही हैं। वो आपको ये इन्फॉर्मेशन यहाँ से मिल जाएगी। आप प्रीव्यू जब देखेंगे ना, आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि कुछ मेरी रोज़ तो ऊपर पहले वाले पेज पे आ रही हैं, लेकिन कुछ पाँच सात आठ दस रोज़ जो हैं वो नीचे वाले पेज पे शिफ्ट हो रही हैं। आप चाहते हैं कि मैं नहीं, मैं सारा डॉक्यूमेंट, सारी रिपोर्ट एक ही पेज पे प्रिंट करना चाह रहा हूँ, तो उसके लिए फिर आप क्या करेंगे, इस ऑप्शन को यूज़ करेंगे, fit all rows on one page. इससे क्या होगा, नीचे लिखा हुआ है shrink the print out so that it is one page high.
एक्सेल आपके डॉक्यूमेंट को, आपके प्रिंट आउट को इतना श्रिंक करेगा कि उसकी जो हाइट है वो कम होके एक पेज, एक पेज के बराबर रह जाएगी। यानी ये जो डाटा है इसको श्रिंक करेगा, ऐसे इतना श्रिंक करेगा कि डाटा आपका एक पेज के ऊपर प्रिंट हो जाए। तो इन ऑप्शन को जब आप यूज़ करते हैं तो उससे जो डाटा है उसका ओरिजिनल साइज़ अफेक्ट होता है। वो ओरिजिनल साइज़ पे प्रिंट नहीं होता बल्कि थोड़ा शॉर्ट हो जाता है। डाटे का फ़ॉन्ट थोड़ा छोटा हो जाएगा, एक पेज के ऊपर आपको जो लिखा हुआ नज़र आएगा वो नॉर्मल फ़ॉन्ट के हिसाब से नज़र नहीं आएगा बल्कि थोड़ा छोटा हो गया और छोटे छोटे वर्ड्स आपको नज़र आएंगे। तो इन सारी ऑप्शन को आप यूज़ कर सकते हैं डाटे को पेजेस के ऊपर फिट करने के लिए। इन तीन ऑप्शन में से किसी ऑप्शन को भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये सारी की सारी ऑप्शन हैं प्रिंट की, जिनको आप यूज़ करके अपने डाटे की सेटिंग करेंगे। सबसे पहले सेटिंग करने के बाद फिर आप फाइनल जो है वो प्रिंट के बटन पे क्लिक कर देंगे तो ये डाटा आपका इन सेटिंग्स के अकॉर्डिंगली प्रिंट होके बाहर आ जाएगा। तो ये हमारा जो प्रिंट के ऑप्शन है ये कंप्लीट है और इसके साथ ही जो चैप्टर फोर है वो भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारा कंप्लीट हो चुका हुआ है। ये उसका लास्ट टॉपिक था। बुक में आप आएँ तो आप देखिएगा पेज नंबर, ये हेडिंग नंबर फोर है, पेज नंबर सिक्सटी एट के ऊपर प्रिंटिंग के नाम से, ये प्रिंटिंग के नाम से हेडिंग है, ये हमने आज डिस्कस की है और इसकी कुछ डिटेल्स नीचे आपको दी हुई हैं, इमेज के अंदर आपको नज़र आ रहा है। ये वही प्रिंट प्रीव्यू की स्क्रीन है जिसको अभी हमने डिस्कस किया, ये देखिएगा। इसको हमने डिटेल में डिस्कस कर लिया कि ये सारी की सारी ऑप्शंस क्या होती हैं। इसको आपने प्रैक्टिस करना है अच्छे तरीके से, सारी ऑप्शन को गो थ्रू करना है। हर ऑप्शन का ऑब्जेक्टिव आपको पता होना चाहिए, हर ऑप्शन जो है उसका ओरिजिनल नाम क्या है और उसका ऑब्जेक्टिव क्या है। ये दो बातें हर ऑप्शन के मुतल्लिक आप याद रखते रहें तो क्वेश्चन किसी तरीके से भी वो आपसे पूछ सकता है, आप आसानी से उसका आंसर कर सकते हैं। और एग्जाम के दौरान आप इन ऑप्शन को आके दोबारा से ओपन भी कर सकते हैं, परफॉर्म भी कर सकते हैं, इवेल्युएट भी कर सकते हैं क्वेश्चन का आंसर करने से पहले। बहुत शुक्रिया।